बच्चो आज हम पढ़ेंगे फ्रेजिट जोन में human life कैसा होता है? जब फ्रेजिट जोन में human life कैसा होता है? उसके बारे में हम पढ़ेंगे Life in the present zone is very difficult due to the extreme climate condition and lack of vegetation बच्चो फ्रेजिट जो life है वो very extreme climate condition के बज़े से बहुत difficult होता है फ्रेजिट जोन में रहना बहुत difficult होता है क्योंकि extreme climate condition के लिए फ्रेजिट जोन में रहना और उसमें life बहुत difficult है इन यूट्स इसको Eskimos भी कहते हैं इसका मतलब है जो लोग फ्रेजिट जोन में रहते हैं जो इस रिजन में रहते हैं यह climate को अपनाए हैं यह climate में रहे कर उनका आदध हो गया है they are short and short people बहुत छोटे होते हैं देखने में बहुत छोटे जैसे दिखते हैं they have plant faces with small eye और उनका plant जैसा faces होता है plant faces होता है और छोटे छोटे आया होता है चोडे faces होता है और छोटे छोटे आया होता है their skin is copper yellow in color उनका skin बच्चो yellow color हो जैसे होता है उनका skin जो है yellow color जैसे होता है in the north frigid zone North frigid zone में क्या होता है देखो Eskimos build their house with snow blocks जो north frigid zone में जो रहते हैं लोग उनका house को snow से बॉर्ब से बनाए हाते हैं उनका जो घर है चारो तरफ बॉर्ब जमा हो जाता है इनको कहते हैं बचो यह house को कहते हैं इगलो देखो बचो यह है उनका चारो तरफ बॉर्ब हो जाता है इसको कहते हैं इगलो बॉर्ब के घर जैसा दिख रहा है यह देखो यह है बचो इगलो यह जो फ्रेजिट zone में जो लोग रहते हैं उनका house ऐसा होता है यह इधर से बच्चों को एंट्री करते हैं और एक्जिस्ट करते हैं यह देखो थोड़ा यह जीसे रास्ता है देखो यह और दो फ्लोर अप दो हाउस इच कबर विद थिक स्केन और फिवर्स अप अनिमल्स बच्चों जो उनका फ्लोर होता है हाउस का वो किस से कबर करते हैं ठिक स्कीन से या पोर से अनिमल्स के स्कीन से यह कबर करके रखते हैं उनका जो घर होता है वो अनिमल्स के स्कीन से कबर करते हैं और पिपूल अप और ज्यादा एनिमल्स के उपर ही डिपेंड करते हैं बहुत ज्यादा अनिमल के उपर ही डिपेंड करते हैं However, Antarctica is not inhabited by any permanent residence People visit Antarctica on scientific expedition लोग जाते हैं Antarctica scientific research के लिए बहुत लोग जाते हैं Scientist and research scholar stay in specially constructed temperate residence house to conduct research work बचो जो इस region में Antarctica में बहुत सारे scientist research के लिए जाते हैं और वो कहां रहते हैं उधर होता है Temporary resident, resident house होता है Temperate resistance house होता है उधर लोग रहते हैं वो की बिल्कुल specially constructed उनके लिए Temperate resistance house होता है उधर लोग रहते हैं There are about 4,000 seasonal visitors to Antarctica बच्चो आंटाटिका में 4,000 seasonal visitors है तो आंटाटिका के जो लोग रहते हैं बहुत छोटे दिखनिक होता है उनका आयक जो होता है बहुत छोटे छोटे होता है उनका body का color yellow होता है यह याद रखना होगे वो लोग का जो घोर होता है चारा तरफ बहुत हो जाता है उनको कहते हैं इगलो और उनके चारा तरफ आनिमल के skin से cover करके रखते हैं